इस क्वेश्चन में लिखा है कि एक स्कूल के 500 स्टूडेंट्स को पीटी ड्रिल के लिए ऐसे खड़े होना है कि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल आ जाए और हमें फाइंड करना है how many student would be left out in this arrangement. तो पहले हम इतना सॉल्व कर लेते हैं। अब यहाँ टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हमें 500 गिवन है और कहा है कि number of row is equal to number of column. तो देखो अभी हमने एक फॉर्मूला फाइंड किया था जहाँ total number of student was equal to number of row into number of column. अब यहाँ number of row is equal to number of column, तो नंबर ऑफ रो को हम x ले लेते हैं तो नंबर ऑफ कॉलम भी x हो जाएगा। तो यहाँ हमें मिल जाएगा 500 is equal to x into x, क्योंकि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम x था और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 500 था। तो यहाँ से x स्क्वायर हमें मिल जाएगा 500 और x आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 500। चलो अब हम स्क्वायर रूट ऑफ 500 फाइंड कर लेते हैं। अब देखो यहाँ हमें फाइंड करना है how many children would be left out, मतलब हम कुछ माइनस करेंगे। तो इस केस में हम स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे बाय लॉन्ग डिवीजन। तो पहले इतना लिख लेते हैं। अब लॉन्ग डिवीजन से स्क्वायर रूट फाइंड करने के लिए हम पहले नंबर को ऐसे लिखते हैं और फिर उसको पेयर्स में डिवाइड कर लेते हैं फ्रॉम द राइट। तो ये एक पेयर हो गया और यहाँ से 5 ही बचा। अब हम एक ऐसा नंबर फाइंड करेंगे जिसका स्क्वायर या तो 5 हो या 5 से छोटा हो। अब देखो 1 का स्क्वायर 1 होता है, 2 का स्क्वायर 4, 3 का स्क्वायर 9 होता है। अब 9 5 से बड़ा है तो इसको हम नहीं लेंगे, हम लेंगे 2 स्क्वायर 4। तो यहाँ 2 आएगा, ऊपर 2 और ये हो गया 4। अब 5 से 4 माइनस करेंगे तो हमें मिल गया 1। अब ये पेयर नीचे आएगा तो ये हो गया 100 और यहाँ आएगा ट्वाइस ऑफ ये नंबर, तो यहाँ आ गया 4 और 4 के आगे हम एक डैश लगा देते हैं। अब इस डैश में एक ऐसा नंबर आएगा कि इस पूरे नंबर को अगर हम उतने टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो हमें 100 मिल जाए या 100 से छोटा कोई नंबर मिले जो क्लोज हो 100 के। अब देखो अगर हम 1 ले तो 41 1 से 41 आ रहा है, ये तो बहुत ही छोटा है। अब 42 इंटू 2 चेक करते हैं, 2 2 से 4, 2 4 से 8, 84 अभी भी छोटा है। अब हम 43 इंटू 3 चेक करते हैं तो 3 3 से 9, 3 4 से 12। अब यहाँ 129 तो बड़ा है 100 से, तो इसको हम नहीं ले सकते, तो हम लेंगे 42 2 से 84, तो यहाँ 2 आएगा, ऊपर 2 और यहाँ आएगा 84। अब 100 से 84 माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 10 माइनस 4 6, 9 माइनस 1 8, 9 माइनस 8 1। तो यहाँ रिमाइंडर आ रहा है 16।
अब देखो क्वेश्चन में हमें फाइंड करना था कि how many children would be left out in this arrangement. Left out मतलब कितने स्टूडेंट्स को हम हटा देंगे ताकि number of rows will be equal to number of column. अब हम स्टूडेंट्स को हटा रहे हैं तो यहाँ हम माइनस कर रहे हैं, तो बेसिकली यहाँ हमें least number to be subtracted from 500 find करना है to make it a perfect square. अब देखो जब हमने डिवाइड किया था तो यहाँ पे रिमाइंडर 16 आ रहा था, मतलब ये 16 ही एक्स्ट्रा है। तो अगर हम इस 16 को हटा देंगे तो 500 एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। तो 500 से हम 16 माइनस कर रहे हैं, मतलब हम 16 स्टूडेंट्स को हटा रहे हैं। Therefore 16 student will be left out in this arrangement. 16 students को हम हटाएंगे तो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल हो जाएगा।